हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 2024 का जो गणित का पेपर है वायरल हो चुका है। यहाँ पे हम गणित का जो वायरल पेपर हुआ है इसका संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स आप पेपर देख सकते हैं, इसका यहाँ पे हम लोग संपूर्ण हल देखने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए गणित का जो सेट है ई भी है, और देखिए जब आपको प्रश्न पत्र मिलता है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अनुक्रमांक लिख लेना है और यहाँ पे अपना नाम लिख लेना है, ठीक है। गणित के पेपर को हल करने के लिए आपको जो समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलता है। और जो आपका पूर्णांक रहेगा टोटल कितने नंबर का रहेगा, सत्तर नंबर का पूर्णांक रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ नोट दिए जाते हैं, पंद्रह मिनट स्टार्टिंग के जो होते हैं आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय मिलता है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, आपको प्रत्येक पेपर में इसके निर्देश के बारे में बता चुके हैं। यहाँ पे इसके जो मुख्य निर्देश आपको बता देते हैं। इसमें दो खंड रहेगा, खंड अ में बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा जिसे ओ एम आर सीट पे आपको हल करना रहेगा, ठीक है। यहाँ पे खंड ब में पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा। टोटल कितने वर्णात्मक प्रश्न रहेंगे, टोटल पाँच प्रश्न रहेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्टता लिख दिया गया है कि उसे कितने खंड करने हैं आपको, तो ठीक है। जितने भी प्रश्न आपको करना है प्रत्येक प्रश्न के जो निर्देश दिए रहेंगे उसको पढ़ना जरूरी है, जिसमें से आपको समझ में आए कि कौन से प्रश्न करना है आपको, ठीक है। इसके कुछ मुख्य निर्देश थे और इसके अलावा इस निर्देशों को आप पढ़ लीजिए, आपके सामने है, ठीक है। चलिए प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे देखिए खंड अ स्टार्ट होता है, ठीक है। खंड अ जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। आपका पहला नंबर का सवाल है कि कौन सा सअभाज्य संख्या का युग्म है, ठीक है, ऑप्शन दिया है। अब देखिए इस प्रश्न को हल करने के लिए पहले यहाँ पे जो लिखा है सअभाज्य, इसका मतलब आपको आना चाहिए। यदि आप इसका मतलब समझ रहे हैं तो आप आसानी से इस सवाल को लगा सकते हैं। देखिए सअभाज्य का मतलब होता है कि जब दो संख्याओं का एच सी एफ कितना एच सी एफ एक आता है तो दोनों संख्या सअभाज्य संख्या होता है, ठीक है। देखिए अट्ठारह पच्चीस दिया है, तो यहाँ अट्ठारह और पच्चीस का एच सी एफ निकालेंगे तो एक आएगा। क्यों एक आएगा कि देखिए इसके बीच में किसी प्रकार का कोई गुणनखंड उभयनिष्ठ नहीं है, तो इस प्रश्न का सही जवाब तो यही हो जाएगा। इसके अलावा अन्य ऑप्शन को साथ में देख लीजिए। देखिए पाँच पंद्रह है तो देखिए पाँच के भाग पाँच में देंगे तो कटेगा और पाँच के भाग पंद्रह में देंगे तभी भी कटेगा, तो ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता, इसलिए कि इसका उभयनिष्ठ गुणनखंड पाँच हो जा रहा है। देखिए सात इक्कीस में देखेंगे तो सात इसका उभयनिष्ठ कितना हो रहा है, सात हो रहा है, यानी सात और इक्कीस, सात का भाग सात में देंगे तभी भी कटेगा, सात का भाग इक्कीस में देंगे तभी भी कटेगा, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। इकतीस और तिरानवे में देखेंगे तो देखिए इकतीस का भाग इकतीस में देंगे और इकतीस का भाग तिरानवे में देंगे तो कटेगा, यानी कि इसका उभयनिष्ठ गुणनखंड इकतीस है। समझ में आ गया ना, इसका मतलब ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, ए वाला, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रत्येक प्रश्न को आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा।
देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि 144 के अभाज्य गुणनखंडों में अभाज्य गुणनखंड के घातों का योग बताना है। अब यहाँ पे देखिए 144 का पहले अभाज्य गुणनखंड करते थे। देखिए अभाज्य गुणनखंड 144 का किस तरह करेंगे, तो देखिए इस प्रकार से करेंगे। देखिए दो सात चौदह, दो दूना के चार, दो तीन छः, दो छः का बारह, अट्ठारह बार में कटेगा, और ये नौ बार में, और ये कितना तीन, और ये तीन, ठीक है। अब यहाँ देखिए दो कितने बार में आया, दो कितने बार आया था, देखिए एक दो तीन चार, चार बार दो पे चार घात हो जाएगा गुणा। तीन कितने बार आया, तीन दो बार, तो तीन पे दो घात हो जाएगा। यहाँ पे घातों का योग पूछा है तो घात में चार आ रहा है और यहाँ घात पे कितना आ रहा है दो, तो चार और दो जोड़ दीजिए कितना होगा छः। तो घातों का योग कितना हुआ छः ना, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तीसरा नंबर क्या है, यम के किस मान के लिए समीकरण युग्म यक्स माइनस दो वाई बराबर तीन तथा तीन एक्स प्लस यम वाई बराबर एक का एक अद्वितीय हल होगा। ठीक है, देखिए इस प्रश्न को कैसे हल करते हैं। देखिए यहाँ पे अद्वितीय हल होता है तो इसका कंडीशन क्या है। अद्वितीय हल का कंडीशन होता है कि A one upon A two is not B one upon B two, ये कंडीशन होता है अद्वितीय हल होने का। यहाँ पे देखिए ए वन का मान ये होता है, बी वन का मान ये होता है, सी वन का मान यहाँ से होता है ए टू, ये बी टू, ये सी टू। ठीक है, यहाँ पे देखिए ए वन का मान क्या है, यक्स के बगल में कितना एक है ना, तो यहाँ पे ए वन का मान एक हुआ अपान ए टू का मान कितना हुआ तीन, तो बटा के तीन इज नॉट कीजिए। बी वन का मान कितना है, देखिए माइनस दो है तो यहाँ पे माइनस दो लीजिएगा। बी टू का मान कितना है, यम है तो यम ले लीजिएगा। ठीक है, अब तिर्यक गुणा कर लीजिए। देखिए इसका गुणा यहाँ पे देखिए यम का एक में करेंगे तो यम होगा, इज नॉट का चिन्ह, तीन का गुणा तीन दुना के छः। ये देखिए कंडीशन कहाँ पे दिया है, यम इज नॉट माइनस छः। तो देखिए सी वाला ऑप्शन दिया है तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको हल करना था। अब देखिए आपका चौथा नंबर का सवाल है, इसको कैसे आप हल करेंगे ध्यान दीजिएगा। देखिए दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर अट्ठारह दिया है, एक्स माइनस दो वाई बराबर दो का हल होगा। यहाँ पे इन दोनों समीकरणों को हल करना है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे। यहाँ पे देखिए आपका दो चर वाला रैखिक समीकरण है, तो यहाँ पे है आपका दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर अट्ठारह दिया है। यहाँ पे देखिए यक्स माइनस टू वाई बराबर दो दिया है। समीकरण नंबर एक है, ये समीकरण नंबर दो है। अब क्या करेंगे कि आपको दो चर वाला रैखिक समीकरण को हल करने का तरीका पता होगा। इसमें से कोई एक अक्षर का मान बराबर होना चाहिए। जैसे यहाँ पे यक्स है, मतलब दो यक्स है तो यहाँ पे भी दो एक्स होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करते हैं कि समीकरण देखिए, समीकरण दो में क्या करेंगे, दो से गुणा कर लेंगे। ठीक है, देखिए अब ये समीकरण एक को तो इसी प्रकार उतारेंगे, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर अट्ठारह इसी प्रकार उतरेगा, समीकरण नंबर एक वाला है। इसमें से दो से गुणा कर देंगे तो दो एक्स माइनस दो दुना के चार वाई और दो दुना के चार। ठीक है, यह समीकरण नंबर आपका दो है। अब देखिए इसमें यक्स वाला पद घटना चाहिए तो यहाँ पे लिखेंगे घटाने पर, घटाने पर जब घटाने पर लिखेंगे तो ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, चिन्ह नीचे के बता बदल देंगे। अब देखिए दो में से दो जाएगा जीरो जब कट जाएगा, ये चार तीन के और सात वाई हो जाएगा। अब अट्ठारह में से चार घटा दीजिए, कितना बचेगा आपका, चौदह बचेगा। तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, चौदह बटा के सात, सात के सात, सात दूना के चौदह, ठीक है। देखिए यहाँ पे y का मान आ गया दो। अब इस y का मान क्या करेंगे कि किसी भी समीकरण चाहे एक या दो में किसी में रख के हल कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, चलिए हम रख लेते हैं समीकरण दो में, y बराबर कितना रखेंगे दो, समीकरण नंबर दो में रख लीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कितना है, यक्स माइनस दो वाई बराबर दो, समीकरण नंबर दो वाला है। तो यहाँ पे यक्स माइनस दो गुणे वाई की जगह कितना रखेंगे दो बराबर दो, तो यक्स बराबर दो दूना के चार बराबर दो, तो यक्स बराबर दो, चार को पक्षांतर तो प्लस चार हो जाएगा इस साइड आके, तो यक्स बराबर चार दो छः। यहाँ पे देखिए y का मान आया है दो और यक्स का मान आया है छः। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं। देखिए यक्स बराबर कितना है, छः है और y बराबर आपका दो है, तो ये वाला सवाल आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए y बराबर दो आया था, x बराबर छः, तो y बराबर छः, y बराबर दो आ गया, ठीक है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा तरीका फ्रेंड्स क्या था कि दूसरा तरीका इसमें क्या करेंगे, इस समीकरण में या इस समीकरण में रख के यक्स का मान देखेंगे कि किस पे आपका मान अट्ठारह हो रहा है। जैसे देखिए इसी को हल करके आपको बता देते हैं। जैसे यहाँ पे दिया है दो गुणे यक्स के जगह कितना रखेंगे, छः आया छः रख लीजिए, प्लस तीन गुणे वाई की जगह पे दो है दो के और बराबर अट्ठारह। आपको इनको हल करने के बाद अट्ठारह आना चाहिए। देखिए छः दूना के बारह, तीन दूना के छः, जोड़ेंगे कितना हो जाएगा अट्ठारह, यानी अट्ठारह बराबर अट्ठारह आ गया ना। तो आपको पूरा इस तरह डिटेल में ना लगा के सिर्फ ऑप्शन का मान इसमें रख के हल करके देख सकते थे कि किस पे ये अट्ठारह आ रहा है, वही आपका आंसर सही हो जाता, ठीक है। इस तरह बिना हल किए भी आप हल कर सकते थे। अब चलिए अगले नंबर पाँचवें नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए पाँचवां नंबर का सवाल क्या है, के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण युग्म यक्स प्लस के वाई बराबर एक तथा के यक्स प्लस वाई बराबर के स्क्वायर के अनेक हल होंगे। अब इसको बताना है कि के के किस मान के लिए आपका ये अनेक हल हो सकता है। अब देखिए अनेक हल होने का आपका कंडीशन क्या होता है, आपका कंडीशन अनेक हल होने का कंडीशन होता है A one upon A two बराबर B one upon B two C one upon C two होता है, ये कंडीशन होता है। अब यहाँ पे देखिए ए वन का मान अभी बताएं, ये बी वन का मान है, ये सी वन का मान है, ये ए टू का मान है, ये बी टू का मान है, ये सी टू का मान है। चलिए मान रख लेते हैं। ए वन का मान कितना है यहाँ पे एक है, ए टू का मान यहाँ पे बगल में देखिए एक्स के बगल में के है तो के गुणांक होगा, बी वन का मान के, बी टू का मान एक बराबर सी वन का मान, देखिए सी वन का मान यहाँ पे एक है और सी टू का मान कितना है, सी टू का मान के स्क्वायर है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे किसी भी एक पक्ष को लेकर हल कर लीजिएगा, ठीक है, एक पक्ष को लेकर हल करेंगे आपका आ जाएगा। चलिए इन्हीं दोनों को लेकर हल करते हैं। देखिए सिर्फ इसको लेकर हल, एक का एक में गुणा करेंगे एक हो जाएगा, और के का के में करेंगे तो के स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर हटाने का तरीका क्या है कि दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लेंगे, वर्गमूल ले लीजिए तो एक का वर्गमूल क्या होता है प्लस माइनस एक होता है, और के स्क्वायर का वर्गमूल के हो जाएगा, यानी के का मान क्या होगा प्लस माइनस ए, तो बी का मान कौन सा सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी के का मान कितना आया प्लस माइनस वन आ गया, ठीक है। इस प्रकार से करना था। अगला नंबर छठवां नंबर का सवाल देखिए कि एक बटा के यक्स स्क्वायर माइनस दो बराबर एक बटा के सात, तो यक्स का मान यहाँ पे आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे यक्स का मान आप कैसे बता सकते हैं, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, चलिए यहीं पे लगा देते हैं। देखिए यह है आपका, अब सात का तिरिया गुणा कर लीजिए, सात का एक में करेंगे सात होगा बराबर यक्स माइनस दो का एक में करेंगे तो यक्स स्क्वायर माइनस दो हो जाएगा। अब दो का पक्षांतर कर लीजिए, दो इधर आ जाएगा तो सात प्लस दो बराबर यक्स स्क्वायर हो जाएगा, सात दो नौ यक्स स्क्वायर। स्क्वायर हटाने का तरीका है कि दोनों पक्षों को वर्गमूल ले लेंगे, नौ का वर्गमूल तीन होता है, वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में निकालते हैं, यक्स का वर्गमूल यक्स हो जाएगा, यानी यक्स का मान कितना हुआ प्लस माइनस तीन। इसमें देखिए कौन सा सही जवाब है, तो सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, यहाँ पे देखिए कह रहा है व्यास ए बी के एक वृत्त के केंद्र दो माइनस तीन है तथा बी का निर्देशांक ए कामा चार है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे। देखिए ये वृत्त है, ये क्या है आपका वृत्त है, ये वृत्त का केंद्र है। चलिए केंद्र से होते हुए एक व्यास खींच लेते हैं। देखिए इसका नाम ए दे देते हैं, ये बी देते हैं। ए बी एक वृत्त के केंद्र दो कामा तीन है, केंद्र कितना है दो कामा माइनस तीन है, और बी का निर्देशांक दिया है एक कामा चार दिया है। तो ए का मान पूछ रहा है, तो ए का मान लेते हैं निर्देशांक क्या है यक्स कामा वाई मान लेते हैं, ए का निर्देशांक मान लिए हम। अब देखिए जब केंद्र होता है व्यास का क्या होता है आधा, मतलब केंद्र एकदम बीच में होता है, यानी मध्य बिंदु होता है। तो मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या होता है आपका, तो मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का निर्देशांक जो होता है यक्स कामा वाई बराबर जो होगा आपका क्या होगा x one plus x two बटा के दो comma y one plus y two बटा के दो, ये होता है। देखिए ये यक्स कामा वाई का मतलब हुआ कि ये बीच में यक्स कामा वाई का मान कितना दिया है दो कामा माइनस तीन, ठीक है, और इसको क्रम से x one y one x two y two मान लेते हैं। देखिए ये यक्स वन मान लीजिए, ये यक्स वन, ये यक्स वाई वन मानिए, इसे यक्स टू मान लीजिए, इसे वाई टू मान लीजिए। अब यहाँ मान रख लीजिए, यक्स वन का मान यक्स प्लस एक्स टू का मान कितना है वन बटा के दो कर लीजिए, कामा वाई वन का मान वाई है प्लस वाई टू का मान कितना है चार और बटा के दो कर लीजिए। अब देखिए इसका यक्स और वाई का मान ज्ञात करना है तो क्या करेंगे कि यक्स, देखिए ये यक्स का मान है, ये वाई का, यक्स से यक्स से तुलना करेंगे, वाई का वाई से। देखिए यहाँ पे दो बराबर क्या रखेंगे, यक्स प्लस एक बटा के दो, दो दुना के तिर्यक गुणा करके हल कर लीजिए, दो दुना के चार, यक्स प्लस वन, एक को पक्षांतर करेंगे तो माइनस एक हो जाएगा इधर आके, यक्स घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन, यक्स का मान आया आपका तीन आया। इसी तरह वाई से वाई वाला तुलना कर लीजिए तो माइनस तीन बराबर कितना वाई प्लस चार बटा के दो, तिर्यक गुणा दो तीन छः हो जाएगा, वाई प्लस चार हो जाएगा, चार को पक्षांतर कर लीजिए तो माइनस चार हो जाएगा, तो वाई माइनस कितना हो जाएगा दस, तो वाई का मान आया आपका दस। तो इस तरह यक्स कामा वाई बराबर कितना आ गया, यक्स का मान आया तीन, वाई का मान माइनस दस, तो तीन कामा माइनस दस। अब चलिए तीन कामा माइनस दस देखते हैं कहाँ पे, ये देखिए डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, तीन कामा माइनस दस, ठीक है। तो जैसे बता है इसी प्रकार से सवाल को आप हल कीजिएगा। अगला आठवां नंबर का देखिए, तीन यक्स स्क्वायर माइनस बारह यक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो के का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिए जब मूल बराबर होता है तो उसकी कंडीशन क्या होता है, कंडीशन होता है कि B square minus four A C बराबर जीरो होता है। जब मूल बराबर होता है तो B square minus four A C बराबर जीरो रखते हैं। अब देखिए ए का मान ये होता है, बी का मान ये है, सी का मान ये है। यक्स स्क्वायर का गुणांक जो होता है, यक्स स्क्वायर के बगल में ए का मान कितना है तीन और बी का मान माइनस बारह, तो यहाँ माइनस बारह का स्क्वायर कर लेंगे, माइनस चार गुणे ए का जगह पर तीन है तो तीन रखेंगे, सी के जगह पर कितना है के है तो के रखेंगे और बराबर जीरो। अब इसी को बस हल करना है। देखिए बारह के स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस हो जाएगा, माइनस के स्क्वायर हमेशा प्लस में आता है, ठीक है। देखिए माइनस चार तीन बारह और के का गुणा करेंगे तो के हो जाएगा बराबर जीरो। तब देखिए माइनस बारह के को पक्षांतर कर लीजिए तो इधर हो जाएगा एक सौ चौवालीस, इधर जाएगा तो बारह के हो जाएगा, के का मान ज्ञात करना है तो बारह को पक्षांतर कर लीजिए तो एक सौ चौवालीस बटा के बारह के हो जाएगा, तो बारह से कटेगा कितने बार में, बारह बार में, तो के का मान कितना आया, तो देखिए के का मान आया आपका बारह, ठीक है। तो जब मूल बराबर होता है तो ये फार्मूला आपको लगाना है, इस फार्मूले को ध्यान दीजिएगा, B square minus four A C बराबर जीरो, ठीक है। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रत्येक पेपर को इसी तरह आप सभी को एकदम डिटेल में बता रहे हैं, ठीक है। तो प्रत्येक पेपर का हल जरूर आप देखा कीजिए। अब देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है कि दो आकृतियां जिनके आकार समान हो परंतु अमाप आवश्यक रूप से समान न हो कहलाती है, ठीक है। अब इसे क्या कहते हैं, इसे आपको ध्यान देना है, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पे आपका आकार तो समान है, लेकिन इसका अमाप मतलब होता है माप जो दिया है, भुजा दिया है, वो आवश्यक रूप से समान नहीं है, तो उसे आप क्या कहेंगे, ठीक है। तो देखिए इसे आप कहते हैं समरूप आकृतियाँ। क्या कहते हैं? समरूप। कहने का मतलब देखिए ये त्रिभुज इस प्रकार से है, एक बड़ा सा त्रिभुज बना लेते हैं इस प्रकार से। इसकी देखिए आकार तो त्रिभुज के आकार का समान है, लेकिन इसमें माप जो इसकी जो भुजाएं हैं बराबर नहीं है, तो इसे क्या कहेंगे? समरूप त्रिभुज, समरूप आकृतियाँ या समरूप त्रिभुज कहेंगे। समझ में आ गया ना। अगला देखिए दसवां नंबर का सवाल आपका क्या है, यदि दो समा दो समरूप त्रिभुज के संगत भुजाएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हो तो उनकी उनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। देखिए यहाँ पे उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, क्षेत्रफल को मान लेते हैं कि ए वन बटा के ए टू मान लेते हैं, ठीक है। और भुजा को क्या मान लेते हैं, भुजा को साइड साइड को दिखाते हैं यस से ना, तो यस वन बटा के एस टू। अब यहाँ पे देखिए यदि दो त्रिभुज समरूप होते हैं, यदि समरूप है तो उनके क्षेत्रफलों का जो अनुपात होता है उनके भुजाओं के वर्ग के बराबर होता है। किसके? वर्ग के बराबर। ये बस कंडीशन होता है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। क्षेत्रफल का अनुपात कितना दिया है, समरूप त्रिभुज की संगत भुजा कितना दिया है, संगत भुजा दिया है तीन अनुपात पाँच, तो क्षेत्रफल में अनुपात पूछ रहा है तो क्षेत्रफल A one upon A two बराबर भुजा कितना दिया है तीन बटा के पाँच है, तो तीन बटा के पाँच स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तितली के नौ पचास पच्चीस हो जाएगा, अनुपात में लिखेंगे तो ती नौ अनुपात पच्चीस हो जाएगा। कितना होगा? नौ अनुपात पच्चीस। अब देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा कि जब दो समरूप त्रिभुज है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात पूछता है, तो उनके क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है उनके भुजा जो संगत भुजा होती है भुजाओं का वर्ग होता है, भुजाओं के अनुपात का वर्ग होता है, ठीक है। बस ये अनुपात जानते रहेगा तब आसानी से निकाल सकते हैं। अब ग्यारह नंबर का सवाल देखिए क्या है, यदि किसी त्रिभुज की भुजाएं तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर है तो वह त्रिभुज होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्ट इसका भुजाओं का अनुपात बताएं, देखिए तीन चार पाँच यदि देता है भुजा, ठीक है, तीन चार पाँच के अनुपात में देता है, ये हमेशा समकोण त्रिभुज में ही ऐसा कंडीशन होता है, ठीक है। अब देखिए समकोण त्रिभुज में क्यों होता है, इसका सही जवाब तो ए वाला ही होगा, लेकिन ये आया कैसे है। देखिए ये सबसे बड़ी भुजा है, तो आप समकोण त्रिभुज में पता है कि पाइथागोरस प्रमेय लगता है, तो पाइथागोरस प्रमेय का पता है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये होता है ना। यहाँ पे सबसे बड़ी भुजा कर्ण मानते हैं, यानी पाँच का स्क्वायर करेंगे, आधार इसमें से किसी को मान लीजिए, यानी तीन का स्क्वायर कर लीजिए और प्लस चार का स्क्वायर, और इसको हल करके देखिए कि दोनों पक्ष बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यदि दोनों पक्ष बराबर आ जाएगा तो समकोण त्रिभुज हो जाएगा। देखिए पाँच के स्क्वायर पचास पच्चीस, तितली के नौ प्लस चार चौको सोलह, देखिए पच्चीस नौ सोलह जोड़ेंगे पच्चीस, यानी पच्चीस बराबर पच्चीस आया कि नहीं आया। जब पच्चीस बराबर पच्चीस आ जाएगा तो ये समकोण त्रिभुज के अंतर्गत आता है। इसके अलावा एक और अनुपात बता देते हैं आपको। देखिए सात दे चौबीस दे, पच्चीस दे, यह भी आपका क्या होता है, समकोण त्रिभुज के अंतर्गत ही आता है। समझ में आ गया ना? तो इस प्रकार से इसे आप ध्यान दीजिएगा, समकोण त्रिभुज वाला सात चौबीस पच्चीस देगा तभी ये समकोण त्रिभुज होगा, तीन चार पाँच देगा तभी पर समकोण त्रिभुज होता है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, बारहवां नंबर का। देखिए दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप क्रमशः दस सेंटीमीटर पंद्रह सेंटीमीटर है, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे आप। देखिए यहाँ पे अब क्या ध्यान देना है आपको, ध्यान ये देना है कि दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप का अनुपात, जो दो त्रिभुज का परिमाप होता है ना, यानी कि पहले त्रिभुज का परिमाप, देखिए पहले त्रिभुज का परिमाप परिमाप और दूसरे त्रिभुज का परिमाप, दूसरे त्रिभुज त्रिभुज का परिमाप परिमाप जो होता है, देखिए बस यहीं पे ध्यान देना है, पहले त्रिभुज का जो परिमाप होता है और दूसरे त्रिभुज का परिमाप जो होता है उनके भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है। उनके भुजा क्या मान लेते हैं ए वन और दूसरे का मान लेते हैं ए टू। तो पहले त्रिभुज का जो परिमाप होता है दूसरे त्रिभुज के परिमाप जो होता है उनके भुजाओं का अनुपात के बराबर होता है। देखिए पहले त्रिभुज का परिमाप कितना दिया है दस, तो दस बटा के दूसरे त्रिभुज का परिमाप पंद्रह, तो पंद्रह कर लीजिए और बराबर ए वन बटा के ए टू कर लीजिए। देखिए अब इसको कटा के सिंपल कर लीजिए। देखिए क्या होगा, दो पाँचे पाँच दूना के दस और पाँच तिहाई पंद्रह, इसका मतलब ए वन बटा के ए टू का मान कितना आया दो बटा के तीन। ए वन बटा के ए टू आया आपका, ए वन बटा के ए टू दो बटा के तीन आ गया। अब इसमें कह रहा है कि उनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो देखिए अभी क्षेत्रफलों में अनुपात आप सभी को बताए हैं ना, क्षेत्रफलों में अनुपात क्या बताए हैं, चलिए देखिए क्षेत्रफल में अनुपात बताएं ए वन बटा के ए टू बराबर जो भुजा होता है ए वन बटा के ए टू का स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, भुजाओं के जो क्षेत्रफलों का अनुपात होता है भुजाओं के वर्ग होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ भुजाओं का अनुपात कितना आया ए वन बटा के ए टू दो बटा के तीन आया, दो बटा के तीन का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए दो दूना के चार, तितली के नौ, अनुपात लिखेंगे चार अनुपात नौ हो जाएगा। कितना होगा, चार अनुपात नौ। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला होगा। यहाँ पर ध्यान क्या देना है कि त्रिभुज के परिमाप का जो अनुपात होता है वो भुजाओं के अनुपात के बराबर होता है, जबकि क्षेत्रफल जो होता है, क्षेत्रफलों का जो अनुपात होता है उनके भुजाओं के अनुपात का वर्ग के बराबर होता है। समझ में आ गया ना, बस इतना चीज़ जानते रहेंगे तो सवाल आसानी से आप लगा सकते हैं। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर तेरहवां नंबर का सवाल क्या है। यहाँ पे टेन थीटा बराबर दिया है आठ बटा के पंद्रह, तो कोसेक थीटा का मान पूछ रहे हैं। आप क्या पूछ रहे हैं आपसे, कोसेक थीटा का मान पूछ रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, बस ध्यान दीजिएगा, सवाल सिंपल तरीका से लग जाएगा। आपको दो तरीका बताएंगे, पहले लांग वाला तरीका बता देते हैं, फिर उसके बाद शॉर्ट तरीका बताते हैं, छोटा सा सिंपल सा। देखिए ये क्या है कि टेन थीटा है, टेन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, लंब अपान आधार होता है, लंब बटा के आधार होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिया कितना टेन थीटा का आठ बटा के पंद्रह दिया है ना, यानी लंब हुआ आठ और आधार कितना हुआ पंद्रह हुआ। अब यहाँ से क्या करेंगे कि पाइथागोरस प्रमेय लगा के कर्ण का मान ज्ञात करेंगे। देखिए कर्ण स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है, ठीक है। यहाँ कर्ण का स्क्वायर ज्ञात करना है तो कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार कितना है, आधार पंद्रह है तो पंद्रह का स्क्वायर कर लीजिए। और लंब की देखिए ये सीधा सीधा ये लंब का मान होता है, ये आधार का मान होता है, ठीक है। आधार कितना है, यहाँ प्लस है तो प्लस कीजिए, तो आधार पंद्रह का स्क्वायर, लंब कितना है आठ, तो आठ का स्क्वायर कर लीजिए। पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, आठ का स्क्वायर चौंसठ, ठीक है। अब इसमें जोड़ लीजिए, देखिए पाँच चार नौ छः दो आठ दो सौ उनासी। यहाँ देखिए कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालेंगे, तो कर्ण बराबर कितना हो जाएगा आपका दो सौ अस्सी कितना हो जाएगा सत्रह होगा ना वर्गमूल, कितना होगा सत्रह वर्गमूल होगा। अब देखिए कोसेक थीटा पूछा है ना, यहाँ कोसेक थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, कोसेक थीटा बराबर कर्ण बटा के क्या हो जाता है आपका, कर्ण बटा के लंब हो जाता है। तो यहाँ कर्ण का मान कितना आया सत्रह आया है और लंब कितना है आठ है, तो आठ सत्रह बटा के आठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कोसेक थीटा का मान पता चल गया सत्रह बटा के आठ। चलिए ऑप्शन में देखते हैं सत्रह बटा के आठ दिया है तो यहाँ पे पहले वाला सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए जो छोटा सा तरीका आपको क्या बताने वाले थे, देखिए जैसे यहाँ लंब पता चल गया आपका आठ है और आधार पता चल गया पंद्रह है। देखिए इस फार्मूला से लंब पता चल गया आठ और आधार पता चल गया पंद्रह है, तो आपकी अगला भुजा जैसी बात है कि सत्रह आता है, हमेशा सत्रह ही आता है, ठीक है। देखिए आपको तीन अनुपात बार बार बताते हैं अनुपात में, जैसे तीन चार पाँच याद रखिए, इसमें से दो भुजा देगा तो आपको जैसे तीन चार दिया था तो अगला भुजा पाँच आया था, इसी तरह पाँच चार देगा तो अगला भुजा तीन आएगा। इसी प्रकार से आप याद रखिए कि आठ पंद्रह सत्रह यही भुजा देगा, यही क्रम में होता ही है, आठ पंद्रह सत्रह होता है, ठीक है। अब इसके अलावा एक और अनुपात आपको बताए थे सात चौबीस पच्चीस, ये अनुपात याद रखिए, बस इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में देता है। यदि सात चौबीस देगा तो पच्चीस अगली भुजा होगा, पच्चीस चौबीस पच्चीस देगा तो अगला भुजा सात होगा। तो आपको ये पाइथागोरस लगा के पूरा ज्ञात करने की जरूरत नहीं पड़ेगा, कम से कम समय में आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कोसेक थीटा पूछा था ना, तो कोसेक कोसेक थीटा यहाँ पे क्या था आपका कर्ण बटा के लंब था। यहाँ पे देखिए आपका कर्ण तुरंत पता चल जाएगा, ये आपका पता चल गया कि ये लंब है या आधार है, तो जाहिर सी बात आपको सत्रह आता है। यहाँ पे कितना हो जाए सत्रह और लंब कितना होता आठ हो जाता। तुरंत आप ये पाइथागोरस इतना स्टेप करने की आपको जरूरत नहीं थी, डायरेक्ट आप कम से कम स्टेप में हल कर लेते। बस ये अनुपात आप याद रखिएगा कि इतने के अनुपात में होता है, समझ में आ गया ना। तो इस प्रकार से लगाएंगे तो आपको आसानी से सवाल हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए आपके सामने ये चौदह नंबर का सवाल क्या है, यदि टू कास थ्री थीटा बराबर वन तो थीटा का मान ज्ञात कीजिए। देखिए अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया है ना कि टू कास तीन थीटा बराबर एक दिया है, तो देखिए कास तीन थीटा बराबर दो को पक्षांतर करेंगे तो एक बटा के दो हो जाएगा। कास तीन थीटा बराबर कास के रूप में एक बटा दो किसका मान होता था, कास कास साठ अंश का मान कितना होता है, एक बटा के दो होता है ना। कास साठ अंश का मान कितना होता है, एक बटा के दो हो जाता है। तो यहाँ देखिए कास से कास हट जाएगा तो तीन थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ, तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ बटा के तीन, तीन से कटाएंगे कितने बार में, तीन दूना के छः, बीस बार में कटेगा। तो थीटा का मान कितना आया बीस अंश। इस प्रकार के सवाल को आप ऐसे हल कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल क्या है आपका पंद्रह नंबर का, कि दो वृत्तों की परिधियों में तीन अनुपात दो का अनुपात है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ वृत्त की परिधि दिया है ना, वृत्त की परिधि में कहा है, तो देखिए वृत्त की परिधि में कैसे निकालेंगे। देखिए यहाँ पे वृत्त की परिधि, तो मान लीजिए कि वृत्त की परिधि आपका पहला देखिए तो एक वृत्त की परिधि का फार्मूला लगते हैं टू पाई बस आर वन ले लीजिएगा। यहाँ पे क्या होगा टू पाई are to, ये परिधि का फार्मूला हुआ। देखिए परिधि का जो फार्मूला दो से दो कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, और परिधियों का अनुपात कितना दिया है तीन अनुपात दो दिया है, तो यानी कि आर वन बटा के are to कितना आया तीन बटा के दो आया। क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है तो वही त्रिज्याओं का वर्ग का बराबर होगा। तो देखिए ए वन बटा के A two R one upon R two का स्क्वायर कर लेंगे। जैसे अभी बताया था कि क्षेत्रफलों का अनुपात जो होता है भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है, इसी प्रकार क्षेत्रफलों का जो अनुपात होगा त्रिज्याओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। फार्मूला यही लगाना है। देखिए तीन बटा के दो है तो तीन बटा के दो कर लीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तितली के नौ और दो दूना के चार, तो कितना हुआ नौ अनुपात चार हुआ। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना होता है तो नौ अनुपात चार देखिए कहाँ पे दिया है तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो देखिए कितना सिंपल तरीका से लगा रहे हैं, इसी प्रकार से सवालों को लगाना है। अगला देखिए सोलहवां नंबर का आपका सवाल क्या है, यदि एक समान त्रिज्या आर के दो अर्धगोलों को उनके आधारों से जोड़ा जाता है तो इस नए बने ठोस का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। देखिए कहने का मतलब यह है कि आर त्रिज्या, जैसे ये अर्धगोला इस तरह बना है, ये अर्धगोला एक है और एक और अर्धगोला है इस प्रकार से, इस प्रकार से अर्धगोला है, ठीक है, ये इस प्रकार से अर्धगोला। तो दोनों को क्या कर रहा है कि आपस में जोड़ दिया जा रहा है। तो ये त्रिज्या जब बराबर है तो ये आपस में इस प्रकार से जुट के क्या बनेगा, एक ठोस गोला बन जाएगा। और ठोस गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, तो ठोस गोले का होता है पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है। समझ में आ गया ना। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा।
अगला देखिए सत्रह नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। तो देखिए आप जब पढ़ते हैं तो माध्यिका के बारे में पढ़ते हैं, माध्य के बारे में पढ़ते हैं, माध्यिका के बारे में और बहुलक के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन मानक विचलन नहीं होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए कि यहाँ पूछा है कि केंद्रीय प्रवृत्ति के माप नहीं है, तो केंद्रीय प्रवृत्ति के माप जो होता है मानक विचलन नहीं है, जबकि माध्य, बहुलक और माध्यिका होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला अट्ठारह नंबर का सवाल देखिए क्या है। देखिए इस सवाल में आपका समांतर माध्य पूछा है एक से नौ तक की ना, तो पहले एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या लिखिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ एक से नौ तक प्राकृतिक संख्या लिख दिए। अब देखिए एक से नौ तक प्राकृतिक संख्या लिखने के बाद समांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है कि सभी पदों का योग बटा के पदों की संख्या होता है। तो देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ करेंगे, यानी सभी पदों का क्या करेंगे, योग करेंगे। अब बटा के पदों की संख्या, पदों की संख्या गिन लीजिए तो एक से नौ, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यहाँ पे नौ का भाग। अब चलिए जोड़ लीजिए, देखिए एक में दो तीन तीन छः चार दस पाँच पंद्रह पंद्रह छः इक्कीस सात अट्ठाईस और छत्तीस नौ पैंतालीस, कितना हो जाएगा पैंतालीस बटा के नौ। देखिए नौ का नौ पाँच पैंतालीस, कितने बार में कट रहा है, पाँच बार में। इसका समांतर माध्य क्या हुआ, पाँच। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए समांतर माध्य बराबर होता है पदों, कुल पदों का योग बटा के पदों की संख्या, ये फार्मूला होता है, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर जो उन्नीस नंबर का सवाल है, देखिए इसको कैसे लगाएंगे आप। यदि किसी बारंबारता बंटन की माध्यिका कितना दिया है सोलह, और माध्य दिया है पंद्रह, तो उसका बहुलक होगा। देखिए आप बहुलक बराबर फार्मूला क्या होता है, बहुलक बराबर जो फार्मूला होता है तीन गुणे क्या होता है, तीन गुणे माध्यक, माध्यक माइनस दो गुणे माध्य होता है। क्या होता है, दो गुणे माध्य होता है, दो गुणे माध्य। अब यहाँ पे बहुलक पूछा, देखिए तीन गुणे माध्यक कितना दिया है सोलह, तो यहाँ पे सोलह रखेंगे, माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है पंद्रह, तो पंद्रह रखेंगे। अब इसी को हल कर लीजिए, सोलह त्याई अड़तालीस, पंद्रह दुना के तीस, घटा दीजिए कितना हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा। कितना होगा अट्ठारह। तो इसका बहुलक कितना है आपका अट्ठारह हुआ, ठीक है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। अब देखिए अगला नंबर का सवाल देखते हैं, बीसवां नंबर क्या है कि प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं की माध्यिका होगी। तो पहले एक से लेकर दस तक प्रथम दस प्राकृतिक, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नौ, दस, हो गया ना दस तक। देखिए माध्यिका बताना रहता है, देखिए गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो आप क्या करेंगे, आधा इधर से छोड़ दीजिए, आधा इधर से छोड़ दीजिए, बीच में दो संख्या आ रहा है ना, बीच में जैसे चार इधर छोड़ दीजिए, चार इधर छोड़ दीजिए, बीच में दो दो संख्या होता है उनको जोड़ लीजिए, पाँच प्लस छः, इसमें दो का भाग दे देंगे तो यही माध्यिका निकल जाएगा। तो छः पाँच ग्यारह बटा के दो, पाँच दशमलव पाँच हो जाएगा। कितना होगा, पाँच दशमलव पाँच हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे देखिए माध्यिका पूछता है तो पहले लिखा कीजिए, एक आरोही या अवरोही क्रम में लिख लीजिए, फिर आधा इधर आधा उधर छोड़ के जो बीच में संख्या आता है उसको योग करके बस भाग दे देंगे, वो आपकी क्या हो जाएगा, माध्यिका हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार से पूरा बहुविकल्पी प्रश्न आप सभी को बताए हैं। चलिए ठीक है, आपको दीर्घोत्तरी सभी प्रश्नों को बताते हैं। देखिए आपके सामने खंड ब स्टार्ट होता है, ये सभी खंड आपको बता देते हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर हल कर लीजिएगा, यही 2024 के बोर्ड के एग्जाम में सभी सवाल आएंगे। तो आप देखिए इन प्रश्नों को देख लीजिए कि सभी खंड करना अनिवार्य है, प्रत्येक दो दो नंबर का सभी प्रश्न है। तो देखिए आपको क वाला देख लीजिए, सिद्ध कीजिए पाँच प्लस कड़ी में तीन एक अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है। इसके अलावा आपको ख है कि कास ए बराबर कड़ी में तीन बटा के दो हो तो साइन टू ए का मान ज्ञात करना है। जैसे सवाल है सभी सवालों को एक बार देख लीजिए ना। देखिए ये सभी सवाल आप जरूर हल कर लीजिएगा, यही बोर्ड के एग्जाम में आएगा। यदि आप नहीं हल कर पाएंगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, इसका आपको पूरा सॉल्यूशन करवा के आपको दे देंगे। ठीक है, आप पूरा हल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे सभी प्रश्न इस प्रकार से करना है और सभी यही प्रश्न जो है इसका इंग्लिश में दिया है। तो चलिए अगले प्रश्नों को आपको दिखा देते हैं। सभी प्रश्न आप देख लीजिए, इन सभी प्रश्नों को जरूर हल कर लीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए निम्नलिखित किन्हीं पांच खंडों को हल करना है। इसमें से देखिए आपको छह प्रश्न दिया है, इसमें टोटल छह प्रश्न है, छह प्रश्न में से पांच प्रश्न ही हल करना है। अब देखिए क वाला है कि ग्राफ विधि द्वारा दिखाइए कि रैखिक समीकरण इतना के अनेक हल होंगे, चार नंबर का। अगला प्रश्न देख लीजिए, दो अंकों से बनी किसी संख्या के अंकों का योग न है, यदि संख्या के अंक उलट दिए जाए तो नई बनने वाली संख्या मूल संख्या से सत्ताईस अधिक हो जाती है, संख्या ज्ञात कीजिए, टोटल चार नंबर का। देखिए इन सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए। ठीक है, इन प्रश्नों का आप जरूर हल कर लीजिएगा। देखिए यहाँ तक छह प्रश्न है, छह प्रश्न में से आपको क्या करना था, सिर्फ केवल पांच प्रश्न ही हल करना था। चलिए अगले प्रश्न को आपको बता देते हैं कैसा प्रश्न आपका है। देखिए जो प्रश्न आपको बताया वही इंग्लिश में दिया है, तो इसको छोड़ देना है आपको। ठीक है, इंग्लिश वाले जितने भी है छोड़ना है आपको, हिंदी वाला सिर्फ करना है। देखिए तीसरा नंबर का क्या है कि निम्न समीकरण के युग्मों के रैखिक समीकरण युग्म में बदलकर हल करना है। टोटल छः नंबर का प्रश्न रहेगा, अथवा में दिया है दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग 117 वर्ग मीटर है, यदि उनके परिमापों का अंतर 17 मीटर है तो दोनों वर्गों की भुजाएं ज्ञात कीजिए। टोटल दोनों में से एक प्रश्न आपको करना है। ठीक है, अब चलिए अगले प्रश्न को देख लीजिए कि अगला प्रश्न आपका कैसे बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है।
देखिए 60 मीटर ऊंची एक मीनार की चोटी से एक मकान की छत तथा आधार के अवनमन कोण 45 अंश तथा 60 अंश है, उस मकान की ऊंचाई तथा मीनार की उसकी दूरियां ज्ञात कीजिए। टोटल छः नंबर का है। अथवा में ये सवाल है, आप पढ़ के इसको हल कर लीजिएगा जरूर से। अब चलिए अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का प्रश्न पांचवा नंबर का क्या है, ये प्रश्न आप पढ़ लीजिएगा और इसको जरूर हल कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपको जितने भी प्रश्न बताए हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, यही आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आप सभी को बहुविकल्पी प्रश्न जो रहते हैं डिटेल में हल करवाते हैं और प्रश्नों को आप जरूर हल किया कीजिए। और जितने भी पेपर आपको हल करा रहे हैं पेपरों का सॉल्यूशन आप जरूर देखा कीजिए और पूरा संपूर्ण हल देखा कीजिए। और जिस प्रश्न में आपको किसी प्रकार का डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखा कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।